नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pyara Hindustan में। इस समय हम Ayodhya डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में हैं और एक नया मामला सामने आया है। 22 तारीख के राम Ram Lalla की प्राण प्रतिष्ठा का जो कार्यक्रम है उसमें विघ्न डालने के लिए एक जनहित याचिका दायर हुई है इलाहाबाद हाई कोर्ट में। तो उसी बारे में हम बात करते हैं। यहाँ पर कुछ वकील हैं Ayodhya जिला न्यायालय में। अ, सर आपका नाम क्या है? सबसे पहले जिस तरह से ये हाई कोर्ट में एक जनहित याचिका दायर की है, किस तरह से देखते हैं आप?
आशीष द्विवेदी। ये सिर्फ अपने नाम करने के लिए और कांग्रेस पार्टी से पोषित होने वाले लोग हैं जो इस तरीके की याचिका फर्जी फेकेशन में डाल रहे हैं।
हम्म, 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 हम्म,
इसका कोई औचित्य नहीं है। माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा निर्णित है, उस आधार पर मंदिर बन रहा है।
हम्म, हम्म।
ठीक है, ये सिर्फ अपने नाम करने के लिए और पैसे कमाने की एक साजिश है।
अच्छा, उसमें दलील में ये कहा गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का प्राण प्रतिष्ठा करना असंवैधानिक है, क्या ऐसा हो सकता है?
नहीं नहीं, संवैधानिक है, ऐसा कुछ नहीं है। भगवान राम की पूजा करने का अधिकार प्रत्येक हिंदू को है।
हम्म,
माननीय प्रधानमंत्री जी भी हमारे देश के नागरिक हैं, हिंदू हैं, उनको पूरा अधिकार है।
हम्म, हम्म। तो क्या हाई कोर्ट के पास ऐसा कोई है कि वो इस याचिका को खारिज कर सके?
बिल्कुल, माननीय न्यायालय को बहुत सारा अधिकार है, वो पी आई एल खाली खारिज खारिज करेंगे।
हम्म, हम्म,
उससे अगर जनाधार नहीं है, उसका कोई आधार नहीं है, चूँकि मैंने आज का पढ़ी नहीं है तो बता नहीं सकता क्या आधार लिया है उन्होंने।
हम्म, हम्म। उन्होंने जो आधार लिए हैं, एक तो यही लिया है उन्होंने कि प्रधानमंत्री और योगी आदित्यनाथ असंवैधानिक तरीके से नहीं कर सकते हैं। दूसरा उन्होंने कहा है कि जो शंकराचार्य की दलीलें हैं, शंकराचार्य भी मना कर रहे हैं ये सब करने के लिए। और तीसरा उन्होंने कहा है कि अध- आधे अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो सकती।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। शंकराचार्य जी बहुत महान हैं और उन्होंने कहा नहीं कहा ये कोई ऑथेंटिक नहीं है।
हम्म।
यूट्यूब की खबरों को हम तरजीह नहीं देते हैं और शंकराचार्य जी ऐसा नहीं कहे होंगे, ऐसी मेरी जानकारी में है।
अ, क्या नाम है सर आप?
जी, मनूप सिंह नाम है हमारा।
जो ये हाई कोर्ट में याचिका दायर हुई है Ram Lalla के 22 तारीख का जो कार्यक्रम है उसको रुकवाने के लिए, उसके बारे में क्या?
सबसे बड़ी कोर्ट जो है वो जनता होती है और ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या जो भगवान राम को मानती है वो जो है हिंदू हैं।
हम्म,
तो हिंदुओं के जो है मन के अनुसार जो निर्णय आया है सुप्रीम कोर्ट का, अब उसके खिलाफ अपना अपना राइट है, वो लोग जाते रहें कुछ और खा-, उनकी याचिकाएँ खारिज होती रहेंगी, उसका कोई मतलब नहीं है। क्योंकि यहाँ सबसे बड़ा जो जनमानस है वो हिंदुओं का है और भगवान राम अगर भारत में, हिंदुस्तान में नहीं रहेंगे, Ayodhya में नहीं रहेंगे तो कहाँ उनका मंदिर बनेगा, कहाँ उनकी प्राण प्रतिष्ठा होगी। आप जो याचिका दाखिल करने वाले हैं उनसे पूछ सकते हैं।
उनका क्या तर्क यह है कि जो प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ जी कर रहे हैं वो असंवैधानिक है।
नहीं, वही बताएँ ना कैसे असंवैधानिक है। क्या मोदी जी हिंदू नहीं है? क्या योगी जी हिंदू नहीं है? और भाजपा का जन्म ही हुआ है रामकाज के लिए।
भाई भाजपा 1980 में जब बनी तो आडवाणी जी, अटल जी जब निकले जो है रथ यात्रा लेकर के, वो भगवान राम के नाम पर ही निकले हैं। उनका कार्य ही है राम काज का, राम काज को करना। आप कह सकते हैं कि जैसे हनुमान जी ने राम काज किया, उसी तरीके से भाजपा, आरएसएस, विश्व हिंदू परिषद भी जो है भगवान राम का काम कर रही है।
कहना ये भी है उनका कि ये जो प्रोग्राम है ये आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद का है। इस चक्कर में सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे या समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव कह लें, आने से मना कर।
अब आने से मना कर रहे हैं तो उनका विनाश काले विपरीत बुद्धि, उनका और विनाश होगा। जितनी सीटें बची हैं इस बार वो भी नहीं रहेंगी, वो तो दिन प्रतिदिन उनका विनाश ही हो रहा है। क्योंकि भगवान राम का विरोध करना, फिर आदमी वो कहीं रह नहीं पाता, रहा न कोई कुल रोवन हारा, पूरे कुल में उनके कोई कोई जो है रोने वाला नहीं होगा।
दलील ये भी दी जा रही है कि एक तो शंकराचार्य सहमत नहीं है, सारे शंकराचार्य, और आधे अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा करना।
देखिए, शंकराचार्य जो, जहाँ तक शंकराचार्य की बात है, दो शंकराचार्य तो हमेशा जो है भाजपा के और आरएसएस के विरोध में ही रहे हैं, तो उनका काम ही है विरोध करना। अब रहे दो, वो नहीं आ रहे हैं, अब उनका अपना विषय है, मैं उनके जो है ऊपर ज़्यादा टिप्पणी नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन उनका ना आना ये गलत है। और ये कहना कि जो है शास्त्र सम्मत जो है प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो रही है, भगवान राम जब प्रतिष्ठित होते हैं तो उस समय जितने भी जो है क्या कहते हैं, जित, जितने भी जो है वो जो होती है, हाँ, ग्रह नक्षत्र सब एक साथ जब जब वो प्रतिष्ठित होते हैं तो सारे ग्रह नक्षत्र एक साथ स्वयं अपने आप में एक जो है शुभ मुहूर्त हो जाता है। ऐसा शास्त्रों में, मानस में भी हर जगह है जो है, तो उनका ये कहना कि जो है शास्त्र सम्मत नहीं है, अभी शुभ मुहूर्त नहीं है, गलत है ये।
चलिए और उससे भी बात करेंगे यहाँ पर। आपका क्या नाम है?
शिव यज्ञ तिवारी।
आप क्या कहेंगे इस मामले में जो हाई कोर्ट में याचिका दायर हुई?
हाई कोर्ट में याचिका, एक सिंपल बात आप ये जान लीजिए कि जैसे घर परिवार में किसी के यहाँ शादी होती है तो एक आध दो लोग जो है नाराज ही रहते हैं, तो बस इतना एकदम सिंपल हम आपको बता दे रहे हैं। इतना बड़ा देश है, नेम और फेम के लिए या किसी पार्टी से पोषित होकर या अब उनकी विचारधारा अलग है तो कुछ ना कुछ टांग अड़ाया जाए, बाकी ऐसा कुछ है नहीं, कोई मतलब नहीं है इसका। जो काम हो रहा है एकदम उचित हो रहा है और शुभ काम हो रहा है, शुभ काम में देरी नहीं करनी चाहिए। उनका कहना है कि अभी मंदिर पूरी तरह से तैयार नहीं हुआ है, ऐसा नहीं है, आप खुद जाके उसका निरीक्षण कर सकते हैं। आप लोग तो शायद पत्रकार हैं तो एंट्री होगी, आज भी जा सकते हैं, आप देख लीजिएगा। थोड़ा बहुत मान लीजिए जैसे गृह प्रवेश हो जाता है और हो सकता है मन, घर का कोई एक कोना बचा ही हो, वो बाद में भी डेंट वेंट वगैरह वगैरह हो जाता है। तो बस इतना सा मामला है। बाकी इसका कोई ये औचित्य नहीं है कि मंदिर तैयार नहीं है इस वजह से उद्घाटन नहीं कर सकते कर सकते या मोदी नहीं कर सकते, योगी नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते भाई? हमारे देश के वरिष्ठ नागरिक हैं वो, प्रधानमंत्री हैं, क्यों नहीं कर सकते हैं? कोई उचित कारण बताएँ क्यों नहीं कर सकते हैं? और शंकराचार्य जी महाराज अब अब वो कुछ नाराज़ हैं।
शंकराचार्य की दलीलों को भी उन्होंने
ट्रस्ट के जो सचिव हैं चंपत राय जी से वो कुछ नाराज़ हैं। उनको <clears throat> शायद वो जो सम्मान चाहते थे वो उनको नहीं मिला, इस वजह से वो नाराज़ हैं। तो अब नाराज़गी में कुछ ना कुछ तो आदमी गलत सलत बोलता ही रहता है। बाकी अब शंकराचार्य जी के बारे में हम कोई टिप्पणी विशेष नहीं करना चाहते हैं। जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है वो चंपत राय जी से नाराज़ हैं, जिस वजह से उन्होंने इस तरह से बयानबाजी की है। बाकी उसमें कुछ गलत नहीं हो रहा है। और हम ये कहते हैं कि शुभ काम में जितनी जल्दी हो जाए शुभ काम उतने अच्छा होगा। ठीक है, वैसे आप अगर हिंदू होंगे तो ये जानते होंगे कि भगवान का जो काम है वो कभी बंद नहीं होता है। अभी एक महीना खरवास आप लोग जो भी कहते हो, हम लोग खरवास कहते हैं, उसमें भी पूजा पाठ और धर्म कर्म का हर काम होता रहा है, मंदिर का उद्घाटन भी हो जाता है। तो शुभ काम जितनी जल्दी हो जाए उतना अच्छा होगा। और रही बात शंकराचार्य जी महाराज की, तो अब वो भाई बड़े लोग हैं तो उनके बारे में ज़्यादा टिप्पणी हम नहीं करना चाहते हैं। उनका जो विरोध है उन्होंने दर्ज कराया है, लेकिन ये नहीं कहा है कि मंदिर का उद्घाटन न किया जाए। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन ये नहीं कहा कि न किया जाए। होना नहीं चाहिए, होना नहीं चाहिए और ना किया जाना में दोनों में अंतर है। जी।
चलिए, आपका क्या नाम है?
संजय पांडे एडवोकेट।
आप क्या कहेंगे जो हाईकोर्ट में याचिका दायर की है, जनहित याचिका 22 तारीख का कार्यक्रम रुकवाने के लिए, उसके बारे में क्या
देखिए, याचिका तो बहुत सारी दाखिल हो रही है। अब ये विधर्मी लोग हैं, इनको भगवान राम से प्रेम ही नहीं है। अच्छे काम में विघ्न डालने का काम सिर्फ असुरों ने किया था हमेशा, ये उसी प्रजाति के हैं। और दूसरा, जैसे अभी भाई साहब ने कहा कि शंकराचार्य ठीक है, हमारे पूरी पीठाधीश्वर हैं, मानते हैं, लेकिन हमें जहाँ तक उन पर कोई टिप्पणी नहीं है, लेकिन हमें ये नहीं पता चला आज तक कि उनका सामाजिक योगदान क्या रहा है। अभी बंगाल चुनाव हुआ, इतनी सारी चीज़ें हुई, तमाम हुई, कहीं कुछ बोलने नहीं आए। मथुरा का इतना बड़ा अन्याय हुआ, वहाँ बोलने नहीं गए, यहाँ हम नहीं आएंगे। और रही जहाँ मुहूर्त की बात, तो हमारे काशी विद्वत परिषद ने निकाला है मुहूर्त, मुहूर्त तो गलत है नहीं। चौदह दिसंबर से चौदह जनवरी तक खरमास होता है, उसके बाद हमारे यहाँ सारे काम धार्मिक कार्य शुरू हो जाते हैं, शादी विवाह मुंडन सब चीज़ें, कोई विहित नहीं है। तो या तो सीधे सीधे कह दें कि भाई जो काशी विद्वत परिषद ने निकाला है मुहूर्त वो गलत है, गलत है तो क्या गलत है? ये कि आपको स्पेशली बुलाया जाए, किसी भी संघर्ष में इनका कोई योगदान नहीं है। दूसरी राजनीतिक पार्टियों से प्रभावित होकर के ये अनाप शनाप वक्तव्य दे रहे हैं, जो भी इस तरह के लोग हैं। तो हमें उनसे कोई मतलब नहीं, आपको नहीं आना आप मत आओ। बाकी
अच्छा, एक चीज़ उन्होंने जनहित याचिका में ये भी कही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ के द्वारा जो प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है वो असंवैधानिक है।
प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम कैसे असंवैधानिक है? प्राण प्रतिष्ठा तो कोई भी कर सकता है और राजा, मंत्री, इनको विशेषाधिकार प्राप्त था। जब कोई व्यक्ति जिसके परिवार में कोई नहीं होता उसका पिंडदान राजा कर सकता है, अगर शास्त्रों में जाएं। और शास्त्रों पे चर्चा करेंगे तो बहुत लंबी हो जाएगी। और बाकी वो जहाँ तक जो विरोध करने वाले हैं, याचिका करने वाले हैं, वही है कि हमारा एन के कारण मेरा नाम हो जाए, इसके अतिरिक्त तो कुछ नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट ने मंजूरी दी थी, अब हाई कोर्ट में याचिका दायर है, तो क्या हाई कोर्ट के पास कोई विशेष अधिकार है कि इसको रद्द कर सके?
जब सर्वोच्च न्यायालय ने ये मामला निपटा दिया, निर्णय दे दिया, निर्णित कर दिया, तो मंदिर बनने का मार्ग प्रशस्त हो गया, मंदिर बन गया। अब ये वही लोग हैं जो चाहते थे कि Ram Lalla हमेशा टेंट में ही रहें, वो मंदिर में ना जाएं। अगर मंदिर में जा रहे हैं तो जिनके भी पेट में दर्द हो रहा है तो राम भक्त हो ही नहीं सकते। और फिर मैंने जैसे पहले कहा कि ये असुरों की निशानी थी, असुर वंशज हैं ये, बस चोला बदल गया है, इतना ही कहना है। जो भी इस तरह की याचिका डाल रहे हैं उसका कोई मतलब नहीं है। और जहाँ सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय की बात है तो वहाँ हाई कोर्ट कैसे मना कर सकता है? अब ये तो हाई कोर्ट का विषय है।
चलिए और से पूछते हैं, चलिए और से भी बात करेंगे। आ, क्या नाम है सर आप?
सुनील द्विवेदी।
ये एक हाई कोर्ट में याचिका दायर हुई है 22 तारीख का जो प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है उसको रोक लगाने के लिए, इसके विषय में आप क्या कहेंगे?
प्राण प्रतिष्ठा पे कोई रोक नहीं लगनी चाहिए। हाँ, ये इतने दिनों बाद ऐतिहासिक पल आया है, इसका बाकायदे जो है कार्य होना चाहिए और प्राण प्रतिष्ठा होनी चाहिए।
दलील ये दी गई है कि शंकराचार्य तैयार नहीं है, दूसरी कि आधे अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा नहीं की जा सकती, तीसरी कि ये पौष का महीना चल रहा है, शुभ मुहूर्त नहीं है, चौथी कि मुख्यमंत्री आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ और नरेंद्र मोदी प्राण प्रतिष्ठा असंवैधानिक है उनका करना।
नहीं, प्राण प्रतिष्ठा तो मोदी और योगी कर ही नहीं रहे हैं, प्राण प्रतिष्ठा तो आचार्य करेंगे, जो पूरे भारत के जो है हिंदू सनातन धर्म के अच्छे अच्छे आचार्य आए हैं, वो प्राण प्रतिष्ठा करेंगे। अब इसके मुहूर्त की बात, मुहूर्त तो विश्व के जो सबसे अच्छे माने जाते हैं मुहूर्त निकालने वाले आचार्य जी बनारस के, उन्होंने किया है, तो मुहूर्त भी सही ही है। तो उसमें कौन नहीं कह रहा है, कहने के लिए तो आदमी कुछ भी कह सकता है, लेकिन जो ज़रूरी है वो होना चाहिए, प्राण प्रतिष्ठा बिल्कुल होनी चाहिए।
तो आप ये समझते हैं पब्लिसिटी स्टंट है?
क्या?
पब्लिसिटी स्टंट है?
नहीं, ये पब्लिसिटी स्टंट नहीं है, ये धार्मिक सनातन धार्मिक का।
नहीं, जो जिन्होंने याचिका दायर की है।
अब ये तो भाई वो जान सकते हैं, उसको तो हम नहीं बता सकते उसके बारे में।
क्या हाई कोर्ट के पास ऐसे कोई अधिकार हैं कि वो याचिका खारिज कर दे?
नहीं।
क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था पक्ष में।
हाँ, याचिका तो खारिज होगी, खारिज होने वाली याचिका है ही। हम्म।
बोगस याचिका है।
आपका क्या नाम है?
मृदुल राकेश।
आप क्या कहेंगे?
सब बोगस याचिका है, राम से बड़ा कोई नहीं है। जो काम हो रहा है उसमें किसी का श्रेय है नहीं है, ये सब गलत बात है। कोई मतलब नहीं है इसका कि कौन श्रेय ले रहा है, कौन श्रेय नहीं ले रहा है। राम खुद ही इतने बड़े मानक हैं कि वो जिसको वो एक तरह से दिशा दिखा रहे हैं वो उनके साथ आ रहा है। जो उनके साथ नहीं आएगा वो धारा से कट जाएगा, चाहे जहाँ रहे। तो ये गलत बात है कि भाजपा श्रेय ले रही है, वो श्रेय ले रही है, सब गलत है।